मित्रों, इस वीडियो में हम बात करेंगे करंट अफेयर्स की 2019 जो जनवरी से लेकर के अक्टूबर तक के सभी करंट अफेयर्स इसमें कवर होंगे, जो कि सेक्शन वाइज डिस्कस किए जाएंगे। इस वीडियो में हम देखेंगे राष्ट्रीय घटनाक्रम जो है घटनाक्रम है जनवरी से लेकर के अक्टूबर तक, जिसमें 20 से 25 टॉपिक होंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, उनके बारे में बात करेंगे। अन्य टॉपिक ज्वाइन करने के लिए जो कि हमारी टेस्ट सीरीज में कवर किए जा रहे हैं, वो आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। प्री की 15 टेस्ट हैं। इस नंबर पे double eight zero two nine one three five one seven one seven पे आप इस पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अभियान सिविल सर्विसेज में। इस वीडियो में हम देख लेंगे जो राष्ट्रीय करंट अफेयर्स हैं उनके बारे में। आइए शुरू करते हैं। जो लोग नए हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको हमारा कार्यक्रम पसंद आता है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर किया करें। राष्ट्रीय घटनाक्रम में हम देखेंगे पहला विश्व लोकतंत्र सूचकांक 2019। तो इसके बारे में जो मूल मूल जानकारी है उनकी ये प्रारंभिक परीक्षा के लिए टोटली ओरिएंटेड वीडियोस होंगे, जो डेली एक से दो वीडियोस आपको मिलेंगे, जिससे पूरे साल का आप कवर कर लेंगे। राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इकोनॉमी और पॉलिटी, और जिससे भी संबंधित मुद्दे होंगे, जैसे कि आप देखेंगे कि स्पोर्ट्स से हैं, अवार्ड से हैं, पर्सन इन न्यूज़ हैं, इस, जो स्थल है न्यूज़ में उनके बारे में सभी टॉपिक आधार पे इसको कवर किए जाएंगे। और आइए देखते हैं तो विश्व लोकतंत्र सूचकांक जो है वर्ल्ड डेमोक्रेटिक जो इंडेक्स है 2019, उसमें उसको कौन जारी करता है, तो इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा इसे जारी किया जाता है। तो इसको आप याद रखेंगे, ये प्रश्न पूछा जा सकता है। इसमें जो जो चीज़ें पूछी जा सकती हैं उतनी ही दी गई हैं, बहुत शॉर्ट नोट्स में बनाया गया है, पूरा पीडीएफ लगभग 200 पेज में है और इससे आप पढ़ के पूरे साल का करंट अफेयर्स रिवाइज कर सकते हैं। कुल देश इसमें शामिल है 167, तो ये याद आपको याद रखना है। प्रथम तीन स्थानों पर नॉर्वे, आइसलैंड और स्वीडन है, तो इसको आप ध्यान रखें। और भारत का स्थान जिसमें इकतालीसवां है, ये महत्वपूर्ण है, जो कि जो त्रुटिपूर्ण लोकतंत्र का इसे दर्जा दिया गया है। दुनिया में 4.5% लोग ही पूर्ण लोकतंत्र में हैं, तो दुनिया की जितनी भी जनसंख्या उसका 4.5% ही लोग जो है टोटल डेमोक्रेसी का लाभ ले रहे हैं। अंतिम स्थान पर उत्तर कोरिया, नॉर्थ कोरिया जो है लास्ट स्थान पे। तो एक बार फिर से देख लेते हैं, इसको जारी करता है इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट। कुल देश एक सौ सड़सठ हैं, प्रथम तीन स्थानों पर नॉर्वे, आइसलैंड, स्वीडन है। भारत का स्थान इकतालीसवां है और त्रुटिपूर्ण लोकतंत्र में इसे शामिल किया गया है। दुनिया में 4.5% लोग ही ऐसे हैं जो पूर्ण लोकतंत्र में जी रहे हैं और अंतिम स्थान जो है इस 167 कंट्रीज में साउथ कोरिया का, सॉरी उत्तर कोरिया का है। अगला देखेंगे हम टाइम्स हायर उच्च शिक्षा रैंकिंग 2019। तो हायर एजुकेशन में जो शिक्षा रैंकिंग जारी की गई है टाइम्स द्वारा, उसमें भारत का क्या स्थान है, कितने विश्वविद्यालय शामिल हैं, उनके बारे में हम बात करेंगे। 15 जनवरी 2019 को इसे जारी किया गया। सिर्फ 500 वैश्विक विश्वविद्यालयों में भारत का स्थान जो है, भारत के उनचास संस्थान इसमें शामिल हैं। भारत की जो टॉप यूनिवर्सिटी है उसमें आईआईएससी बेंगलुरु है, जो भारतीय विज्ञान संस्थान बेंगलुरु शीर्ष स्थान पर है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी सर्वश्रेष्ठ विश्वविद्यालय शामिल किया गया है, तो ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय को पहला स्थान मिला है। तो इसमें चार चीजें याद करने लायक हैं। 500 विश्वविद्यालय की ये रैंकिंग है, उनचास संस्थान भारत से हैं, आईआईएससी बेंगलुरु जो है वो टॉप पर है, और ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी जो है, जो ब्रिटेन की है, वो टॉप पर है। ये चार पांच घटनाएं हैं जो इससे संबंधित है, आपको याद रखनी है। अगला टॉपिक हम देख लेंगे 103वां संविधान संशोधन अधिनियम। तो ये काफी महत्वपूर्ण है। 124वां संविधान, संविधान संशोधन विधेयक के रूप में पार, पेश हुआ था और 103वां संविधान संशोधन अधिनियम इसे बनाया गया है। चौ जनवरी 2019 से में संसद में पारित किया गया है। 124वां संविधान संशोधन विधेयक है जो 103वें संविधान संशोधन अधिनियम के नाम से जाना जाएगा। संविधान के अनुच्छेद 15 और 16, तो ये आपको ध्यान रखना है, यहां से भी प्रश्न बन सकते हैं कि 15 और 16 में संशोधन किया गया है गरीब सवर्णों को। तो ये आपको ध्यान रखना है कि यह केवल गरीब सवर्णों के लिए है, जिसमें 10% आरक्षण की व्यवस्था की गई है। इसे लागू करने वाला पहला राज्य गुजरात है। तो आपको इसमें पांच चीजें याद रखनी है। पहला तो यह 124वां संविधान संशोधन विधेयक है। तो संविधान संशोधन विधेयक और इसमें दोनों में अंतर होता है, तो आप ध्यान रख लेंगे कि विधेयक और जो एक्ट होता है इन दोनों में अंतर होता है। और 103वां एक्ट है ये और 124वां जो है संविधान संशोधन विधेयक है ये। तो इसके बारे में हम देख लेंगे। आ, इसमें कि 124वां याद रखना है, 103वां याद रखना है, और आपको एक दो चीजें और याद रखनी है कि 15 और 16 में परिवर्तन किया जाएगा। गरीब सवर्णों के लिए 10% आरक्षण है, और उसका क्राइटेरिया भी आप याद रख सकते हो कि 2 हेक्टेयर से कम जमीन हो या आपको, आपको 8 लाख से कम का इनकम हो। कुछ शहरी और ग्रामीण स्तर पे जमीन और प्लाट की भी बात की गई है। तो इसे लागू करने वाला पहला राज्य गुजरात है। ये चार पांच इंफॉर्मेशन यहां से आपको मेमोराइज करनी है। अगली जो महत्वपूर्ण घटना है उसके बारे में हम देख लेंगे। भारतीय रेलवे का नया जोन कहाँ खोला गया है, मतलब कहाँ स्थापित हुआ है, तो दक्षिण तटीय रेलवे के नाम से यह जोन जाना जाएगा। तो यह प्रश्न जो है आप देखेंगे कि एक दो एग्जाम में पूछ भी दिया गया है, तो यहां से भी प्रश्न आने की संभावना रहेगी। दक्षिण तटीय रेलवे के नाम से शायद ये यूपी ट्रिपल एस सी में पूछा गया था। इसका मुख्यालय जो है विशाखापत्तनम है, आंध्र प्रदेश में। अब कुल जोनों की संख्या 18 हो गई है, तो इससे पहले 17 जोन थे। 17 जोन के नाम आप हमें कमेंट बॉक्स में अगर लिख पाए तो लिख सकते हैं। 17 जोन कौन कौन से हैं, इनको याद रखना भी काफी जरूरी होता है। उनका एरिया पता होना चाहिए कि नॉर्थ जोन में कौन है, साउथ जोन में कौन है, नॉर्थ सेंट्रल जोन में कौन है। तो ये छोटे एग्जाम में पूछते हैं, तो यूपीपीसीएस भी ये सब इस तरीके के प्रश्न पूछ सकता है। तो दक्षिण तटीय रेलवे के नाम से जाना जाएगा ये, इसका मुख्यालय विशाखापत्तनम है और कुल भारतीय रेल जोन की संख्या अब कितनी हो गई है, 18 हो गई है। तो ये तीन महत्वपूर्ण इसमें फैक्ट आपको याद रखने हैं। अगला प्रश्न हम देखेंगे, अगला जो टॉपिक है हमारा जी सैट थर्टी वन का प्रक्षेपण, तो ये काफी महत्वपूर्ण है। इसरो के संचार उपग्रह जी सैट थर्टी वन का प्रक्षेपण यूरोपीय स्पेस एजेंसी जो एरियन फाइव जो है इनका व्हीकल है। यूरोपियन स्पेस एजेंसी कहां पर है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। यूरोपियन स्पेस एजेंसी कहां पर है ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। एरियन फाइव जो इनका लॉन्च व्हीकल है वी एफ टू फोर्टी सेवन, तो ये भी आपको मेमोराइज कर लेना चाहिए। रॉकेट द्वारा जी सैट थर्टी वन का वजन जो है 2535 किलोग्राम है और अनुमानित कार्यकाल माना जाए इसका जा रहा है 15 वर्ष। तो इसमें चार जो है आपको याद रखने हैं, चार फैक्ट। इसरो के द्वारा इसका संचार उपग्रह जो है जी सैट थर्टी वन है, इसे एरियन फाइव के V A two forty seven rocket द्वारा लॉन्च किया गया। इसका वजन जो है 2535 किलोग्राम है और 15 वर्ष इसकी आयु मानी जा रही है। तो ये चार से पांच फैक्ट इसमें भी हैं, इसको आप याद कर सकते हैं। अगला टॉपिक आप देखेंगे जीआई टैग। जीआई टैग जो है काफी महत्वपूर्ण है। जीआई टैग होता क्या है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग है जो भारत द्वारा जारी किया जाता है, जो कि क्षेत्रीय आधार पे कुछ विशेष वस्तुएं होती हैं उनके लिए। इसका लोगो आप याद रख सकते हैं, अमूल्य भारत की अमूल्य निधि। आप इसका लोगो ध्यान में रखिए, ये पूछा जा सकता है, अमूल्य भारत की अमूल्य निधि। जीआई टैग की मान्यता जो होती है वो 10 वर्ष के लिए होती है, उसके बाद इसको रिन्यू कराना होता है। प्रथम जीआई टैग, अब जीआई जो geographical indication and goods protection and reservation and protection act है, रिजर्वे, रिजर्वेशन या प्रोटेक्शन एक्ट उन्नीस सौ निन्यानवे है। 1999 के आधार पर इसे जो है टैग दिया जाता है, इसको देता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ जो है इसको, जिसका मुख्यालय आप डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहां पर है। डब्ल्यूटीओ इसे आधिकारिक मान्यता देता है। और प्रथम जीआई टैग जो है दार्जिलिंग चाय को 2005 में मिला था और ये जो एक्ट बना था वो 1999 में बना था, ये आप याद रख सकते हैं। सर्वाधिक जीआई टैग जो है कर्नाटक के पास है।
हाल ही में दिए गए जीआई टैग हैं, इनका जो है क्रम आप लिख सकते हैं कि किसका किस राज्य से संबंधित है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है। काफी महत्वपूर्ण है, यूपीएससी में तो कई बार ऐसे प्रश्न आ चुके हैं, यूपीपीसीएस भी उसी ढर्रे पे चल रहा है, तो यहां से भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है। सिरसी सुपारी, कुर्ग अमेरिका कॉफी, अरेबिका कॉफी और कोल्हापुर चप्पल, ये तीनों कर्नाटक से हैं। फिर से देख लेंगे, सिरसी सुपारी, कुर्ग अरेबिका कॉफी और कोल्हापुर चप्पल, ये कहां से हैं? तीनों कर्नाटक से हैं। अरियूर गुड़ और तिरूर बीटल पान, ये तीनों, ये दोनों कहां से हैं? केरल से हैं। तो इसमें जो दिए गए हैं जीआई टैग, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, उड़ीसा के चार राज्यों से हाल ही में इस वर्ष जो है इनको जीआई टैग मिला है। इनके नाम हम देख लेंगे, मैरूर गुड़ और तिरूर बीटल पान जो है ये केरल का है। कंदामल हल्दी उड़ीसा की है, उसको जीआई टैग मिला है। और डिंडीगुल के ताले, इरोड हल्दी, पलानी पंचतीर्थम प्रसादम तमिलनाडु से है। फिर से एक बार देख लेंगे, सिरसी सुपारी, कुर्ग अरेबिका कॉफी, कोल्हापुर चप्पल, ये तीनों कर्नाटक से हैं। मयूर गुड़, तिरूर बीटल पान केरल से हैं। कंधामल हल्दी जो है उड़ीसा से है। डिंडीगुल के ताले और इरोड हल्दी पलानी पंचतीर्थम प्रसादम तमिलनाडु से। जो पंचतीर्थम प्रसादम है इसमें काऊ की घी, हनी और इलायची आदि पांच ऐसे पदार्थ होते हैं जिनको मिला के ये बहुत ही टेस्टी प्रसाद होता है। ये काफी महत्वपूर्ण है। तो पलानी तीर्थ जो ये पलानी में है तीर्थ, ये प्रसाद दिया जाता है, तो पंचतीर्थ प्रसादम ये आपको, ये काफी महत्वपूर्ण है, इसको याद रख लीजिए। इरोड हल्दी और डिंडीगुल के ताले, ये जो मिल, ये तीनों कहाँ पे हैं? तमिलनाडु में है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं, इसमें जो महत्वपूर्ण आठ दस फैक्ट हैं जिसको आप पूरी तरीके से मेमोराइज कर सकते हैं। जीआई जो goods reserve preservation and protection act है वो क्या है? उन्नीस सौ निन्यानवे है। इसका लोगो अमूल्य भारत की अमूल्य निधि है। इसमें जो मान्यता मिलती है वो दस वर्ष की अवधि के लिए होती है, फिर से इसको रिन्यू करना होता है। प्रथम जीआई टैग जो मिला था वो दार्जिलिंग की चाय को मिला था दो हज़ार पाँच में। सर्वाधिक जीआई टैग कर्नाटक को मिला है। हाल ही में दिए गए टैग जो है सिरसी सुपारी, कुर्ग अरेबिका कॉफी, कोल्हापुर चप्पल, ये कर्नाटक से हैं। मयूर गुड़ जो है और तिरूर बीटल पान केरल से हैं। कंधामल हल्दी जो है उड़ीसा से, उड़ीसा से और डिंडीगुल के ताले, इरोड हल्दी और पलानी पंचतीर्थम पंचतीर्थ प्रसादम जो है वो तमिलनाडु से है। तो ये सारे महत्वपूर्ण फैक्ट यहाँ से हैं। अगला हम टॉपिक देखेंगे भारत रत्न।
तो भारत रत्न जो है उसके बारे में कि नए जो 2019 में भारत रत्न पुरस्कार मिले हैं वो किनको मिले हैं। तो पहले नंबर पे आते हैं प्रणब मुखर्जी, जो हमारे पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं और पूर्व वित्त मंत्री रह चुके हैं। नानाजी देशमुख जो कि महाराष्ट्र के समाजसेवी हैं, उनको मिला है दूसरे नंबर पे। और तीन जो है, तीसरा भूपेन हजारिका जो कि फिल्म निर्माता फिल्म निर्माता हैं और असामी भाषा के कवि भी हैं भूपेन हजारिका, सभी ने इनका नाम सुना होगा। तो तीन लोगों को मिला है, तो ये ध्यान रखना है। तो आप हमें भारत रत्न से संबंधित दो फैक्ट कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि भारत रत्न कब से प्रदान किया जा रहा है, उसकी जो उसका सन है वो बताएंगे, और पहली बार जो तीन लोगों को दिया गया था भारत रत्न, उनका नाम हमें आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएंगे। इन तीनों इन तीनों को मिलाकर अब तक कुल 48, ये याद रखना है आपको, लोगों को भारत रत्न में से सम्मानित किया जा चुका है। भारत रत्न में कोई पुरस्कार नहीं दी जाती है, एक पुरस्कार जो है दिया जाता है ताम्रपत्र के आधार आकार का एक होता है गोल्ड का, वो दिया जाता है। तो उसमें कोई पुरस्कार राशि नहीं होती, ये भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, तो इसको आप याद रखेंगे। फिर से एक बार देख लेते हैं, प्रणब मुखर्जी पहले हैं जो कि पूर्व राष्ट्रपति हमारे रहे हैं, नानाजी देशमुख महाराष्ट्र के समाज सेवी हैं और भूपेन हजारिका असमी भाषा के कवि हैं और फिल्म निर्माता हैं। इन तीनों को मिलाकर 48 लोग हैं। और आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये कब से शुरू किया गया है और पहली बार जो तीन लोगों को दिया था दिया गया था उनके नाम आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगला हम देखेंगे प्रथम लोकपाल। तो लोकपाल पे आप देखेंगे कि लोकपाल विधेयक जो है 2013 में लाया गया था, उसके लिए जो है इंडिया अगेंस्ट करप्शन एक संस्था एक संस्था थी जिसने काफी बड़े स्तर पे विरोध प्रदर्शन जारी किया और उससे जो है आम आदमी पार्टी का निर्माण हुआ। तो ये बहुत सारी ऐसी बड़ी घटनाएं हुई, उनके बाद बहुत लंबे कार्यकाल तक जो है ये मामला पेंडिंग रहा और आप देखेंगे कि 2019 में लोकपाल जो है पहला लोकपाल का गठन हुआ है, जिनका जो है पूर्व न्यायाधीश जो है वो पिनाकी चंद्र घोष प्रथम लोकपाल के रूप में जाने जाएंगे। तो ये काफी महत्वपूर्ण मुद्दा हो जाता है, इसके लिए काफी बवाल हुआ है। भारत में जेपी मूवमेंट के बाद सबसे बड़े मूवमेंट में जाना गया वो आंदोलन था लोकपाल के लिए आंदोलन जो था। तो आइए देखते हैं इसमें क्या महत्वपूर्ण फैक्ट है और क्या-क्या हमें याद रखने की आवश्यकता है। राष्ट्रपति द्वारा पिनाकी चंद्र घोष को प्रथम लोकपाल के रूप में नियुक्त किया गया, तो इसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। पहले लोकपाल जो है पिनाकी चंद्र घोष हैं, पूर्व जो है न्यायाधीश। और लोकपाल में अध्यक्ष को छोड़कर आठ सदस्यों की नियुक्ति भी की गई। तो इनके नाम तो आप याद करना बहुत आवश्यक नहीं है आठ सदस्यों के, लेकिन ये याद रखना है कि आठ सदस्य हैं अध्यक्ष को छोड़कर।
लोकपाल व सदस्यों का कार्यकाल पांच वर्ष या सत्तर वर्ष पूर्व होने पूर्व जो भी होगा वो होगा। पांच वर्ष इनका कार्यकाल है अधिकतम या सत्तर वर्ष की उम्र तक। लोकपाल के वेतन भत्ते सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के बराबर होंगे, तो ये भी काफी महत्वपूर्ण है। अगर न्यायाधीश लिख देगा तो गलत होगा, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के बराबर वेतन और भत्ते होंगे, ये काफी महत्वपूर्ण फैक्ट है। और केंद्र सरकार के सभी कर्मचारियों के खिलाफ जांच की में ये शामिल हो सकता है, जैसे कि ए बी सी डी सभी ग्रुप के जो ए ग्रेड के हैं उनके लिए भी, बी सी डी के लिए भी आ, ये जांच कर सकता है। तो आपको ध्यान रखना है कि केवल ए ग्रेड के लिए नहीं है, ये ए बी सी डी तीनों ग्रेड के लिए है। तो इसमें जो महत्वपूर्ण है एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं महत्वपूर्ण तथ्य। राष्ट्रपति ने पहले जो लोकपाल की नियुक्ति की उनका नाम है पिनाकी पीसी घोष, पिनाकी चंद्र घोष। इसमें आठ सदस्य और हैं अध्यक्ष को छोड़ के। इनकी जो, इनका जो कार्यकाल होता है पांच वर्ष या सत्तर वर्ष, दोनों दोनों में से जो पहले हो। और लोकपाल के वेतन भत्ते सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस, ध्यान रखना है चीफ जस्टिस के बराबर होगा। केंद्र सरकार के सभी कर्मचारियों ए बी सी डी जो भी होते हैं सबको ये सबकी जांच कर सकते हैं। अब देखते हैं एक और महत्वपूर्ण जो है न्यूज है, एयर स्ट्राइक। एयर स्ट्राइक जो है आतंकियों जो पुलवामा हमला हुआ था सीआरपीएफ कैंप पे, जिसमें काफी संख्या में हमारे जो है सैन्य कर्मचारी अधिकारी हताहत हुए थे, उनके विरोध में भारत का ये एयर स्ट्राइक था, जिसको 24 फरवरी को भारतीय वायुसेना के मिराज विमानों द्वारा अंजाम दिया गया। तो मिराज विमान याद रखना है आपको, मिराज विमानों द्वारा इसको अंजाम दिया गया। पीओके के अब तीन तीन जो है माना जाता है कि लॉन्च पैड जो है तबाह किए गए, तो बालाकोट, मुजफ्फराबाद और चकोटी तीन है, उनको तबाह किया गया। भारत द्वारा उन्नीस सौ छियानवे में पाक को दिया गया मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा वापस ले लिया गया। इसमें पांच सात फैक्ट याद करने लायक हैं आपको। ये हमला किस दिन हुआ था, ये आप देखेंगे कि ये हमले की डेट भी पूछ सकते हैं, आरओ परीक्षा में एक बार इन्होंने पूछा था। तो आप देखेंगे कि 26 फरवरी को भारतीय वायुसेना के मिराज विमानों द्वारा, ये दो फैक्ट याद रखने हैं आपको। तीन स्थल हैं जो लॉन्च पैड के रूप में जाने जाते हैं पीओके में, उनको नष्ट किया गया, बालाकोट, मुजफ्फराबाद और चकोटी। भारत द्वारा उन्नीस सौ छियानवे में पाक को दिया गया जो मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा था वो उसे वापस ले लिया गया। कब दिया गया था ये? उन्नीस सौ छियानवे में दिया गया था। वापस कब लिया गया? उन्नीस सौ, दो हज़ार उन्नीस में लिया गया है। तो आप ये सारे फैक्ट्स याद रखेंगे। अगला देखेंगे हम स्वच्छता, स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट।
ये भी काफी महत्वपूर्ण है, इससे प्रश्न बनने की संभावना रहेगी। इसको जारी कौन करता है तो देख लेंगे आवास एवं शहरी मंत्रालय द्वारा इसे जारी किया जाता है। तो पहला फैक्ट आप याद कर लेंगे कि इसे जारी कौन करता है, आवास एवं शहरी मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है। इंदौर जो है ये काफी देख रहे हैं आप, लगातार तीन वर्षों से इंदौर टॉप पे रहा है। तो इंदौर लगातार तीसरी बार सबसे स्वच्छ शहर के रूप में शामिल किया गया। दूसरे स्थान पर अंबिकापुर व तीसरे स्थान पर मैसूरू है। तो भोपाल नहीं है, आप ध्यान रखेंगे। इंदौर जो है वो टॉप पर है, पहले स्थान पर लगातार तीसरी बार है, दूसरे स्थान पर अंबिकापुर और तीसरे पे मैसूरू है। भोपाल सर्वाधिक स्वच्छ राजधानी के रूप में टॉप पे रहा। सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पुरस्कार जो है उस सूरत को दिया गया। और स्वच्छतम कैंटोनमेंट बोर्ड में दिल्ली टॉप पर है, दूसरे स्थान पर मेरठ है यूपी का। तो ये आप फैक्ट ध्यान रखेंगे। फिर से एक बार हम देख लेते हैं सभी फैक्ट्स को। स्वच्छता सर्वेक्षण रिपोर्ट जारी की गई, इसे जारी कौन करता है? आवास एवं शहरी मंत्रालय द्वारा इसे जारी किया जाता है। इंदौर लगातार तीसरी बार सबसे स्वच्छ शहर के रूप में नाम दर्ज किया गया इसका। दूसरे स्थान पर अंबिकापुर व मैसूरू। तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे अंबि-, अंबिकापुर किस राज्य में है, अंबिकापुर किस राज्य में है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। भोपाल सर्वाधिक स्वच्छ राजधानी और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में पुरस्कार सूरत का रहा। स्वच्छतम कैंटोनमेंट बोर्ड जो है वो दिल्ली कैंट को मिला, टॉप पर रही, और मेरठ जो है दूसरे स्थान पर रहा। तो अगला टॉपिक हम देख लेंगे कौन सा है, <clears throat> मिशन शक्ति। ये भी काफी महत्वपूर्ण टॉपिक है, यहां से प्रश्न पूछे जाने की संभावना है, क्योंकि भारत ने एक नया कीर्तिमान रचा है इसके द्वारा, जो कि एंटी सैटेलाइट मिसाइल के द्वारा मार गिराया गया एक जो है डेमो जो था सैटेलाइट, उसको मार गिराया। तो यह करने वाला भारत जो है विश्व का चौथा देश बन गया है। तो आइए इसको डिटेल में देखते हैं दोस्तों। 26 मार्च को ए सैट द्वारा एक कार्यशील उपग्रह को मार गिराया गया। तो ये डेमो था एक, 27 मार्च को ये वाकया हुआ, तो आप डेट याद रख लेंगे। ए सैट क्या है? एंटी सैटेलाइट मिसाइल है ये, उसको याद रखेंगे आप। अमेरिका, रूस और चीन के बाद चौथा देश बना है भारत। तो कौन कौन से देश हैं? अमेरिका है, रूस है और चीन है, तीन देश हैं। उनके बाद भारत चौथा देश बना है। और यह जो सैटेलाइट मार गिराया वो किसमें है? लोअर अर्थ ऑर्बिट में है, एलईओ में ये इसका परीक्षण किया गया। तो इससे जो संबंधित पांच छह फैक्ट हैं उसको आप देख लेंगे। एक तो <clears throat> यह 27 मार्च 2019 को एंटी सैटेलाइट द्वारा, एंटी सैटेलाइट मिसाइल द्वारा, एमीसैट इसका नाम शायद था, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे सैटेलाइट का नाम क्या था। ए सैट द्वारा कार्यशील उपग्रह को मार दिलाया गया। अमेरिका, रूस और चीन के बाद चौथा स्थान है और ये एलईओ में परीक्षण इसका किया गया, लोअर अर्थ ऑर्बिट में। अगला टॉपिक देखेंगे दोस्तों, उच्च शिक्षा संस्थानों की इंडिया रैंकिंग, तो हायर एजुकेशन की जो इंडिया रैंकिंग है उसके बारे में इसमें बात की गई है। आइए इसको डिटेल में देखते हैं दोस्तों। मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय द्वारा ओवरऑल श्रेणी में आप जब देखेंगे कि ओवरऑल में मद्रास आईआईटी मद्रास का पहला है स्थान। यूनिवर्सिटी के वर्ग में अगर आप देखेंगे तो भारतीय विज्ञान संस्थान जो है बेंगलुरु वो पहले पे है। कॉलेज श्रेणी में मिरांडा हाउस जो है आपकी दिल्ली यूनिवर्सिटी का विद्यालय है, विश्वविद्यालय है, वो विश्वविद्यालय का एक कॉलेज है, तो कॉलेज श्रेणी में मिरांडा हाउस प्रथम पे है। प्रबंधन श्रेणी में आप देखेंगे वो आईआईएम बेंगलुरु का प्रथम स्थान है। तो ये सारे इससे महत्वपूर्ण फैक्ट हैं जो कि आपके परीक्षा के लिए बहुत ही ज्यादा उपयोगी हैं। आइए इसको एक बार फिर से देख लेते हैं। मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा इसे जारी किया जाता है, एमएचआरडी द्वारा। ओवरऑल श्रेणी में आईआईटी मद्रास पहले स्थान पर है और <coughs> यूनिवर्सिटी की रैंकिंग में भारतीय विज्ञान संस्थान पहले पे है। कॉलेज श्रेणी में दिल्ली का मिरांडा हाउस पहले पे है और प्रबंधन श्रेणी में आप देखेंगे वो आईआईएम बेंगलुरु जो है वो पहले स्थान पर है। तो ये सारी इतनी जानकारी यहां से महत्वपूर्ण थी। आइए देखते हैं अगला टॉपिक। यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल किया जाने वाला जयपुर है और इसके बारे में पूरी डिटेल में देखते हैं दोस्तों। यूनेस्को की 43वीं बैठक अजरबैजान के बाकू में हुई। तो अजरबैजान जो है वो कहां पर है, किस कॉन्टिनेंट में, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे अजरबैजान किस कॉन्टिनेंट में है। इसकी जो है बाकू में यह सम्मेलन हुआ और ये कौन सा सम्मेलन था, फोर्टी थर्ड। उनतीस नए स्थलों को विश्व विरासत के रूप में शामिल किया गया। तो विश्व के उनतीस नए कुल स्थल और शामिल किए गए हैं विश्व विरासत सूची में। जयपुर को विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया। तो आप ये याद रखेंगे कि जयपुर को घोषित किया गया है। जयपुर की स्थापना जो है सवाई राजा जयसिंह द्वारा द्वितीय द्वारा की गई है। तो सवाई राजा जयसिंह द्वितीय का भी नाम आपको ध्यान रखना है, इतिहास से संबंधित ये प्रश्न बनता रहता है अक्सर। और भारत के अब तक कुल अड़तीस स्मारक इसमें शामिल किए जा चुके हैं। सर्वाधिक जो स्मारक स्थल हैं वो इटली से हैं और विश्व धरोहर में कुल स्थलों की संख्या जो है वो ग्यारह सौ इक्कीस हो गई है। तो ये इतने फैक्ट यहां से महत्वपूर्ण है। आइए एक बार फिर से देख लेते हैं इन सभी फैक्ट्स को। यूनेस्को की तैंतालीसवीं बैठक जो अजरबैजान के बाकू में हुई, उनतीस नए स्थलों को विश्व विरासत के रूप में शामिल किया गया। जयपुर जो भारत का है वो विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया। जयपुर की स्थापना सवाई राजा जयसिंह द्वितीय द्वारा की गई थी। भारत में अब तक कुल अड़तीस स्मारक स्थल विश्व धरोहर में शामिल किए जा चुके हैं और अब कुल स्थलों की संख्या जो है वो ग्यारह सौ इक्कीस हो गई है और इटली के सर्वाधिक स्थल जो है इसमें विश्व विरासत सूची में शामिल हैं।
आइए अगला टॉपिक देखते हैं दोस्तों। लोकसभा चुनाव काफी महत्वपूर्ण था इस बार का और मोदी 2.0 गवर्नमेंट फिर से बनी, तो इसके लिए क्या-क्या मुख्य घटनाएं थीं जो आपकी परीक्षा में पूछी जा सकती हैं। तो ये सत्रहवीं लोकसभा चुनाव था, ये आप ध्यान रखेंगे, और ये सात चरणों में हुआ, 11 अप्रैल से लेकर के 14 मई तक। और कुल मतदान का प्रतिशत जो है 67.11% रहा। 543 में से 542 सीटों पर चुनाव हुआ। वेल्लोर की सीट पर मतदान रद्द कर दिया गया। क्यों रद्द कर दिया गया? आप मैं लोकसभा चुनाव पे जो एसे का वीडियो मैंने बनाया था तो उसमें डिटेल में इसके बारे में बात की है। अगर आपको लोकसभा चुनाव के बारे में या मतदान से संबंधित घटनाओं के बारे में जानकारी लेनी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या हम आई बटन में दे देंगे, आप उसको देख सकते हैं। शपथ ग्रहण समारोह में एक बड़ी घटना हुई जिसमें बिम्स्टेक के देशों के जो प्रमुख थे उनको बुलाया गया। सबसे युवा सदस्य जो है चंद्राणी मुर्मू थे, उनकी बात हम देख लेंगे। चंद्राणी मुर्मू सबसे युवा सदस्य थे। वरिष्ठतम सदस्य जो है संतोष गंगवार और मेनका गांधी संयुक्त रूप से थे, संतोष गंगवार और मेनका गांधी। सर्वाधिक मतों से विजेता सी आर पाटिल जो है वो, सी आर पाटिल कहां से जीते थे, आप महाराष्ट्र के किस सीट से, वो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। और सबसे कम सीट जो है, सबसे कम मतों से जो विजयी हुए वो वीपी सरो, सरोज अपने मछली शहर जौनपुर से। तो वीपी सरोज जो है सबसे कम मतों से जीते। कुल निर्वाचित महिलाओं की संख्या अठहत्तर है, पिछली बार बासठ थी। और आप देखेंगे अगर पार्टी वाइज देखा जाए तो बीजेपी का, बीजेपी की जो सीट थी वो 303 थी, अगर आ, उनके एनडीए की मिला जाए 325। इसमें आप देखेंगे कि बावन जो है कांग्रेस की सीट थी, 52। ये दोनों महत्वपूर्ण डेटा है, आप यहां से भी प्रश्न पूछा जा सकता है जो कि इन्होंने छोड़ दिया है। तो और भी एनडीए की जो, जो सहयोगी है जदयू, उनकी 16 सीट थी। 22 सीट जो है आप देखेंगे कि <clears throat> ए I D, A I C T जो है तृणमूल कांग्रेस जो है ममता बनर्जी की, उसकी 22 सीटें हैं। 24 ए I D M P की, ए I D M के की 24 सीटें थीं। तो ये आप 16 सीटें जो है जदयू की थी और ये तृणमूल कांग्रेस की थी जो है 22 सीटें और 16 सीटें हैं जनता दल यूनाइटेड की। ये भी आप याद रख सकते हैं। कुछ बड़ी पार्टियां थी, इस बार आप देखेंगे कि बीजेपी बहुत ज़्यादा हावी रही और जो छोटी पार्टियां हैं, सपा है, बसपा है, इनके बारे में भी आप डेटे ले सकते हैं, लेकिन कुछ बड़ी पार्टियों के डेटा हमने दे दिए हैं। एक और टॉपिक है जो कि काफी महत्वपूर्ण है, चंद्रयान टू। चंद्रयान टू से संबंधित प्रश्न जो है आप देखेंगे कि परीक्षा में आ सकते हैं। तो इसका प्रक्षेपण कब हुआ था ये आप देख लेंगे, 22 जुलाई। G S L V M K three जो लॉन्च व्हीकल था वो G S L V M K three था। 7 सितंबर को चंद्रमा पर लैंड करने की योजना थी, लेकिन हालांकि लैंड नहीं हो पाया और <clears throat> विक्रम जो है खो गया।
और इसके लैंडर जो है उसका नाम था विक्रम और रोवर जो है वो प्रज्ञान। तो ये दो नाम आप याद रखेंगे। कुल खर्च इसमें 978 करोड़ का आया था। चंद्रयान वन का परीक्षण जो है 22 अक्टूबर 2008 को हुआ था। तो इससे एक बार फिर से देख लेते हैं सारे फैक्ट्स को। प्रक्षेपण जो है 22 जुलाई को हुआ था। G S L V M K three जो है लॉन्च व्हीकल था। 7 सितंबर को चंद्रमा पर लैंड करना था हमारा, हालांकि लैंड विक्रम जो है फेल रहा। आप ये बताएंगे कि चंद्रमा जो है उसका दो फेज होता है, एक डार्क फेज है और एक जो हमारे सामने रहता है। तो डार्क जो है स्थल पे चंद्रमा के उतारने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है जिसने अपना यान जो है, अंतरिक्ष यान जो है वो उतारा है, उसका नाम भी हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हालांकि हमने टेस्ट सीरीज में इससे प्रश्न बनाया हुआ है, तो उसके बारे में आप देख लेंगे और हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे। इसमें खर्च जो है कुल 978 करोड़ हुआ था। प्रक्षेपण जो है चंद्रयान वन का जो है 22 अक्टूबर 2008 को हुआ था और इसका जो है प्रक्षेपण 22 जुलाई, तो आप देख लेंगे 22 अक्टूबर 22 जुलाई दोनों 22 22 ही हैं, तो इसको याद रखने में आपको आसानी होगी। इनका इनका लॉन्च व्हीकल जो है G S L V M K three था। तो यहां से इत, इतने प्रश्न बनने की संभावना रहेगी। अगला प्रश्न देख लेते हैं कि बाघ जनगणना जो हुई थी उसके बारे में। विगत चार वर्षों में बाघों की संख्या में चार सौ सात सौ इकतालीस की वृद्धि हुई है। वर्तमान में कुल बाघों की संख्या दो हज़ार नौ सौ सड़सठ थी। सर्वाधिक बाघ जो है मध्य प्रदेश, कर्नाटक और उत्तराखंड में <clears throat> हुई है। उत्तर प्रदेश में बाघों की संख्या एक सौ तिहत्तर है। तो इतने प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। सर्वाधिक बाघों में वृद्धि जो है पहले स्थान पे है मध्य प्रदेश, दूसरे स्थान पे है कर्नाटक और तीसरे पे है उत्तराखंड। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आ, उत्तर आ, ये तो दे ही दिया है, चलिए उत्तर प्रदेश में बाघों की कुल संख्या जो है एक सौ तिहत्तर है। कुल बाघों की संख्या दो हज़ार नौ सौ सड़सठ है और <clears throat> विगत चार वर्षों में इनकी वृद्धि जो है सात सौ इकतालीस हो गई है। तो ये टॉपिक काफी महत्वपूर्ण है, जो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट टॉपिक है उनके बारे में वीडियोस के माध्यम से डिस्कशन किया जाएगा। बाकी जो छोटे टॉपिक हैं उनके आधार पे हमने प्रश्न बनाए हैं, प्रश्नों को भी हम शेयर करेंगे यहाँ पे। और जिन लोग जो लोग भी हमारा टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है और यहाँ पे double eight zero two nine one three five one seven जो है व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप व्हाट्सएप करके पूरी डिटेल ले सकते हैं। अगला टॉपिक हम देखेंगे न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है वो नई शिक्षा नीति। नई शिक्षा नीति के बारे में कुछ जो महत्वपूर्ण फैक्ट हैं उनके बारे में जाने, हालांकि इन्होंने बहुत शॉर्ट में कर दिया है। यहाँ से इतने ही प्रश्न बन सकते हैं। इन यहाँ सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है कि किस समिति की सिफारिश पर यह हुआ था, ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और चीज़ें तो इसमें अभी क्लियर नहीं है। तो नई शिक्षा नीति 2019 और ये लागू भी होने जा रही है, हालांकि अभी भी लागू नहीं हुई है, लागू होने जा रही है, जिसमें बहुत सारे अच्छे संशोधन के आ रहे हैं कि टीचर्स के जो है अपॉइंटमेंट वह घर के आसपास ही होंगे 11 किलोमीटर के अंदर, और अगर वो नहीं किया जाता है तो उनको आवास देने का प्रावधान है। जितने भी शिक्षा मित्र आदि जो एडहॉक पे हैं लोग, उनको समाप्त किया जाएगा और शिक्षा में बहुत सारे सुधार किए जाएंगे। तो देखते हैं क्या होते हैं। के कस्तूरी रंगन समिति की सिफारिश पर यह, जो कि इसरो के पूर्व चेयरमैन थे, इनके आधार पर, इनके समिति की सिफारिश के आधार पर यह शिक्षा नीति बनाई गई थी। नर्सरी से बारहवीं तक पढ़ाई जो है five plus three plus three plus four के फार्मूले पर की जाएगी। यूजीसी को भंग करके उच्च शिक्षा कमीशन की बात की गई है, देखिए बनता है कि नहीं बनता है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर शिक्षा मंत्रालय रखने की बात की गई। तो इसमें पांच फैक्ट हैं, उनको आप एक बार फिर से देख लें। के कस्तूरी रंगन समिति के सिफारिश पर यह शिक्षा जो है मसौदा बनाया गया था। नर्सरी से बारहवीं तक पढ़ाई जो है five plus three plus three plus four पर फार्मूले पर की जाएगी और यूजीसी का अंग भंग करके उच्च शिक्षा कमीशन की बात की गई है और मानव संसाधन मंत्रालय का नाम बदल करके शिक्षा मंत्रालय करने की बात की गई है। तो यहां से ये महत्वपूर्ण फैक्ट है। आइए अगला देख लेते हैं कि अगला इस महत्वपूर्ण आपके लिए कौन से राष्ट्रीय घटनाक्रम में है। तो जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019, ये भी काफी महत्वपूर्ण है। ये आपकी एक एक डेट आप याद रख लीजिए। 5 अगस्त को राज्यसभा में पारित हुआ था ये विधेयक, 6 अगस्त को लोकसभा में पारित हो गया और राष्ट्रपति द्वारा 7 अगस्त को विधेयक पर हस्ताक्षर करने के बाद अनुच्छेद 370 की समाप्ति हो गई। जम्मू कश्मीर व लद्दाख के नाम से दो नए केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए, ये काफी महत्वपूर्ण है। जम्मू कश्मीर <clears throat> में अब 114 सदस्यीय विधानसभा होगी। अब भारत में 28 राज्य व 9 केंद्र शासित प्रदेश होंगे। अधिनियम जो है लागू कब हुआ है, ये डेट आप जरूर याद रखिएगा। ये डेट क्यों महत्वपूर्ण है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि 31 अक्टूबर को किसका जन्मदिवस मनाया जाता है, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। 2019 से प्रभावी हुई। जम्मू कश्मीर के प्रथम उपराज्यपाल गिरीश चंद्र मुर्मू और लद्दाख के प्रथम उपराज्यपाल राधाकृष्ण माथुर हो गए हैं, तो इनकी नियुक्ति भी कर दी गई है। इससे जो महत्वपूर्ण फैक्ट हैं उसको फिर से देख लेते हैं एक बार दोस्तों। 5 अगस्त राज्यसभा, 6 अगस्त लोकसभा और 7 अगस्त को <clears throat> 2019 को राष्ट्रपति द्वारा इस पर हस्ताक्षर कर दिया गया। इसको अधिनियम को प्रभावी कब से माना गया? 31 अक्टूबर। 31 अक्टूबर क्यों महत्वपूर्ण है हमारे लिए, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। <clears throat> जम्मू कश्मीर का जो संसद सदस्यीय विधानसभा है वो 114 है। दो केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ये काफी महत्वपूर्ण है। और इनके राज्यपाल, उपराज्यपालों की नियुक्ति हुई है, उनका नाम है गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू क्या है, और ये काफी फेमस पर्सनालिटी हैं, इनके बारे में आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे। गिरीश चंद्र मुर्मू कौन है, इनके बारे में बताएंगे। राधा कृष्ण माथुर जो है लद्दाख के प्रथम उपराज्यपाल होंगे। आइए अगली घटना को देखते हैं दोस्तों, कौन सी काफी महत्वपूर्ण है और ये अंतिम होगी। राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर एनआरसी, एनआरसी की अंतिम सूची में 19 लाख लोगों का नाम नहीं है, तो 19 लाखों को लोगों को भारत का नागरिक नहीं माना जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा 2013 में दिए गए आदेश के बाद एनआरसी पर काम शुरू हो गया था और असम से संबंधित एनआरसी जो है ये लागू की गई। 1985 में असम समझौते के तहत किए गए फार्मूले पर एनआरसी को तैयार किया गया। तो इसमें तीन महत्वपूर्ण फैक्ट हैं। एनआरसी की अं-, अंतिम सूची में 19 लाख लोग का नाम नहीं पाया गया। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा जो निर्देश दिया गया था 2013 में, उसके आधार पर एनआरसी लागू हुई है। यह असम में लागू हुई है, 1985 के आधार पर इसको लागू किया गया है, इस समझौते को तैयार किया गया है। तो ये रहा पूरा राष्ट्रीय जो घटनाक्रम है। इसके बाद हम लेकर आएंगे वीडियो जिसमें आपको जितने भी चर्चित व्यक्ति हैं जनवरी 2019 से लेकर के अक्टूबर 2019 तक, उनके बारे में पूरी बात हम करेंगे। लगभग 200 पेज में पूरा कंटेंट है और उसकी वीडियोस जो है लगभग 15 से 16 वीडियोस बनेंगी, जिसमें किसी सारे जो है आपके टॉपिक कवर हो जाएंगे। ये 2 से 3 मैगजीन द्वारा बनाया गया है, तो जिसमें जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं हम लोगों को लगी हमारी टीम द्वारा यह तैयार किया गया है। और <clears throat> कुछ तबीयत खराब थी इस वजह से वीडियोस नहीं आ रही थी। अब जो है रेगुलर वीडियोस आएंगी जनरल स्टडीज़ पर भी और इस पर भी आप करंट अफेयर्स की सारी वीडियोस आ जाएंगी। तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।